Hello everyone, I am Dr. Nikunj Mittal, Senior Neurosurgeon Consultant from Manipal Hospital, Gazebad. आईए आज हम बात करते हैं road traffic accident के बारे में, especially head injury. Road पे accident आए दिन देखे जाते हैं, किसी भी car and wash हो सकते हैं, किसी की भी गलती की वज़े से हो सकते हैं, और कई बार कोई गलती भी नहीं होती, फिर भी accidents होते हैं. जब road traffic accident होते हैं, तो especially हम बात करते हैं head injuries के बारे में, जो सबसे घातक हो सकती हैं, और patient की जान भी ले सकती हैं. जब भी आपका कोई road road accident हो, या आप किसी का road accident होते वे देखें, तो आपका first बनता है, patient को सबसे पहले nearby अस्पताल लेके जाएं, और वह आप पे इसका first rate treatment दें. अस्पताल में देखिए patient की हालत कैसी है, अगर serious है, तो doctor उसको attend करता है, और उसकी जो बाते होती हैं, उसको follow करनी चाहिए. road traffic accident आजकल बहुत common हो गया है, इसलिए लोगों में awareness होनी चाहिए, कि कैसे इसको लोगों को treat किया जाए, कैसे इन लोगों को मदद की जाए. सरकार के दुवारा बहुत सारे आदेश हैं, जैसे कि जब सर रख पे चलें, तो हमेशा हेलमेट पहन के चलें. हेलमेट पहने से जो सर की चोट होती है, सर पर जो चोट लगती है वो बहुत कम हो जाती है, उसके जो चांसिस हैं बहुत कम हो जाते हैं, अगर आपका सर कवर्ड है और आप गिरते हैं, तो जो सर में जो अंदर ब्रेन है उसको चोट बहुत कम लगती है, लेकिन अगर नही तो चांसेस बढ़ जाते हैं और आपको ब्रेन में चोट लगने का इंदाश्य काफी जादा होता है जिसके कॉंसी कॉंसी काफी खतरनाक हो सकते हैं इसलिए हमेशा जब भी सड़क पर चलें तुपईया बान पर हमेशा हेलमेट लगा के चलें और अपना धिहान रखें स्पीड कंट्रोल में रखें आईए जानते हैं कि अगर किसी का एक्सिडेंट होता है तो हमें क्या करना चाहिए अगर किसी का रोट पर एक्सिडेंट हो जाए तो पहले उसे मदद करने से ना कतराए आमताम पर जब एक्सिडेंट होता है तो जादा तर जब पेशन्ट होते है या भूल जाते हैं या खोश में नहीं रहते हैं या सरदर्द होता है या उल्टिया होती है जब ऐसा कुछ हो डॉक्टर की एडवाइस पर CT scan कराना चाहिए CT scan क्यों जरूरी है CT scan इसलिए जरूरी है कि अगर जो ब्रेन के अंदर दिमाग को चोट लगी है तो हमें पता लग सके और उसका ट्रीटमेंट किया जा सके जो CT scan में चेंजिज होते हैं या जो ब्रेन में चोटे के जो निशान होते हैं वो एक से चोट लगने के एक से 6 घंटे बात तक देखे जा सकते हैं इसलिए जरूरी है क अगर दॉक्टर आपको एडवाइस करता है कि अब्जवेशन में एक दिन या छे घंटा या दस घंटा या बारा घंटा रहना है इस्पताल में तो उसको जरूर फॉलो करें और जो वो दवाईया देता है उसको टाइम से लेते रहें मेरी आप सबसे गुजारिश है कि आप जब भी रोट पे चलें अपना ध्यान रखें सेफटी रूल्स को फॉलो करें सारे नियमों को पालन करें अपना बचाव रखें और दूसरों को भी बचाव करें धन्यवाद